हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं Advertisement, बिल्कुल आज हम Advertisement पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने नोटिस कंप्लीट किए थे, तो आज देखिए Advertisement, आज हम पढ़ेंगे Advertisement। Advertisement का अर्थ होता है विज्ञापन। आज हम इसके बारे में इस क्लास में सबसे पहले पढ़ेंगे जो महत्वपूर्ण बातें कि Advertisement लिखते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये बातें हम पढ़ेंगे। आपके सिलेबस में, कक्षा 12 के सिलेबस में Advertisement है, तो ये हम पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं जिन बातों का ध्यान रखना है Advertisement लिखते समय, ये आपके सामने कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। देखो, और आपको अच्छी तरीके से दिखनी चाहिए। बिल्कुल देखिए, विज्ञापन लिखने में धातव्य बिंदु, धातव्य बिंदु का मतलब महत्वपूर्ण बिंदु, जिन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है विज्ञापन लिखते समय। विज्ञापन लिखते समय जिन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है वो कौन-कौन सी बातें हैं। देखिए, सबसे पहले है विषय, विषय सब्जेक्ट। सबसे पहले सब्जेक्ट कि हम किस विषय पर विज्ञापन लिख रहे हैं वो हमारे मस्तिष्क में स्पष्ट होना चाहिए। सब, अरे हमें स्पष्ट यही मालूम नहीं है कि कौन से सब्जेक्ट पर लिखेंगे तो हम किस तरीके से लिख पाएँगे। तो विज्ञापन लिखने में, लिखते समय सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट क्या है, अन्यथा हमें जो सब्जेक्ट नहीं है उसके अभाव में विज्ञापन ठीक नहीं होगा, सही तरीके से नहीं लिख पाएँगे हम विज्ञापन को। तो पहली बात तो यह है कि सब्जेक्ट ध्यान में रखना है, क्वेश्चन में मिलेगा स्पष्ट रूप से, कोई दिक्कत नहीं है इसकी। फिर हमें बात ध्यान रखना है न्यूनतम शब्दों का प्रयोग, कम से कम शब्दों का प्रयोग करेंगे। क्यों? देखिए, वर्गीकृत विज्ञापनों में शब्दों के अनुसार शुल्क लगता है, जितने शब्द होंगे उतने पैसे। अखबार में Advertisement निकलवाएँगे तो पैसों के हिसाब से पेमेंट देना पड़ता है। अतः न्यूनतम शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, कम से कम शब्दों का, और आवश्यक, अनावश्यक शब्दों का प्रयोग नहीं करें। जो फालतू के शब्द हैं उनको प्रयोग करने का क्या फायदा। फिर न्यूनतम शब्दों का प्रयोग करते समय ध्यान रखें कि भाव स्पष्ट हो। कम से कम शब्द तो लिख रहे हैं लेकिन भाव स्पष्ट ही नहीं है, ये समझ में नहीं आ रहा कि क्या कहना चाह रहा है, तो फिर क्या फायदा। तो न्यूनतम शब्द भी लिखना है और भाव भी स्पष्ट आना चाहिए। तो आपके पाठ्यक्रम के इसके लिए लगभग 50 शब्द निर्धारित किए गए हैं। बिल्कुल आपका जो सिलेबस है उसमें Advertisement लिखने के लिए फिफ्टी, मैक्सिमम 50 वर्ड्स यानी ज़्यादा से ज़्यादा 50 शब्द निर्धारित किए गए।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम कौन सी चीज़ का ध्यान रखना है। विराम चिन्हों का प्रयोग। देखो विराम चिन्हों का उचित प्रयोग करना चाहिए सही तरीके से, ताकि भाव आसानी से समझ में आ सके। है, सेंटेंस लिखते जा रहे हैं, कोमा, इन्वर्टेड कोमा या फिर फुल स्टॉप, है ना, ये इन चीज़ों का फुल स्टॉप, कोमा, इनका प्रयोग समय समय पर करना है अपन को। फिर वाक्यांशों का प्रयोग, पूरा वाक्य लिखने की बजाय यदि संभव हो तो फ्रेजेज का प्रयोग करें। हाँ, पूरा वाक्य कम से कम शब्दों में लिखना है ना, तो पूरा वाक्य लिखने की बजाय जहाँ तक संभव हो फ्रेजेज, वाक्यांश लिखें छोटे छोटे टुकड़ों में, लेकिन समझ में आना चाहिए, भाव स्पष्ट होना चाहिए। आगे देखो क्या है महत्वपूर्ण बिंदु, आर्टिकल्स का प्रयोग। आर्टिकल्स आदि का प्रयोग, तो आर्टिकल्स, कनेक्टर्स यानी कनेक्टिव वर्ड, संयोजक, लिंकिंग वर्ड, वर्ब्स यानी जोड़ने वाले आदि का प्रयोग न करें, यानी कम से कम करें। ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे तो फिर क्या मतलब है इसका प्रयोग करना। इन इन चीज़ों का प्रयोग कम से कम करें यदि हमारा संदेश इसके बिना स्पष्ट रहे। यदि इन यानी आर्टिकल, कनेक्टर्स और लिंकिंग वर्ब्स इनके बिना ही यदि स्पष्ट संदेश समझ में आ रहा है तो इनको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है विद्यार्थियों। फिर उसके बाद में देखो नेक्स्ट पॉइंट, संपर्क पता यानी एड्रेस वगैरह, कॉन्टैक्ट, अपना पता स्पष्ट दें। नीचे लास्ट में अपना एड्रेस स्पष्ट रूप से लिखेंगे आप। यदि टेलीफोन हो तो टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर अथवा ईमेल आदि पता भी देवेंगे, यानी ईमेल भी लिख सकते हैं आप, मोबाइल नंबर, टेलीफोन, इनमें से एक चीज़ तो लिखना ही पड़ेगा आपको, और अपना एड्रेस स्पष्ट रूप से लिखना है। यदि पोस्ट ऑफिस का पोस्ट बॉक्स नंबर उपलब्ध हो, अपने पते में केवल पोस्ट बॉक्स नंबर ही दें, क्योंकि इसका प्रयोग से, इसके प्रयोग से अपना नाम व पता देने की आवश्यकता नहीं होती है। हाँ बिल्कुल, पोस्ट बॉक्स नंबर है तो पोस्ट बॉक्स नंबर दे दें। पोस्ट बॉक्स नंबर देंगे तो एड्रेस वगैरह ये लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है, नाम भी लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो हमें तो स्पष्ट रूप से नीचे क्या करना है, अपना नाम लिखना है, एड्रेस लिखना है, मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर या फिर ईमेल, ये चीज़ें लिखनी है हमें। ठीक है, बॉक्स नंबर क्यों लिखा जाता है? देखो बॉक्स नंबर इसलिए लिखा जाता है, देखो नीचे आया ना बॉक्स नंबर, यदि अपना नाम पता गुप्त रखना चाहते हैं, जैसा कि जो वैवाहिक विज्ञापन है, मैट्रिमोनियल एडवर्टाइजमेंट है, उनमें समाचार पत्र बॉक्स नंबर प्रदान कर देता है, इसके लिए कुछ पेमेंट भी लेता है, शुल्क लेता है इसके लिए। ठीक है, तो अगर आप अपना नाम और एड्रेस गुप्त रखना चाहते हैं तो पोस्ट बॉक्स नंबर लिख सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है स्पष्टता। विज्ञापन में सभी आवश्यक बातें स्पष्ट होनी चाहिए। स्पष्टता के अभाव में वांछित फल प्राप्त नहीं होता है और विज्ञापन व्यय व्यर्थ ही हो जाता है। यानी जो हम कह रहे हैं वो कहने का मतलब स्पष्ट समझ में आना चाहिए। स्पष्ट समझ में नहीं आएगा तो Advertisement लिखने का मतलब ही कोई नहीं निकलता। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट देखो, सुलेख, विज्ञापन सुलेख में होना चाहिए ताकि विज्ञापन सही प्रकाशित हो सके। बिल्कुल हैंड राइटिंग सुंदर होनी चाहिए, उसको एडवर्टाइज या पब्लिश करवाने के लिए सुंदर हैंड राइटिंग में लिखें तो आपको साफ साफ सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखना है। नेक्स्ट पॉइंट है पुनः अवलोकन। विज्ञापन लिखने के पश्चात आपको पुनः ध्यान से उसको ध्यान से पढ़ें, यदि कहीं संशोधन की आवश्यकता है तो संशोधन भी करें। तो उसको दोबारा से एक बार पढ़ लें, लिखने के बाद में कहीं एरर्स हैं तो उन एरर्स को सुधार लें। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। देखो कौन कौन सी, सबसे पहले है सब्जेक्ट, ठीक है, विषय ध्यान रखना है, न्यूनतम शब्दों का प्रयोग करना है, विराम चिन्हों का प्रयोग करना है, और पूरा वाक्य लिखने की बजाय हमें वाक्यांश लिखना है, फ्रेजेज लिखने हैं। आर्टिकल्स का प्रयोग जहाँ तक हो सके नहीं करना है, आर्टिकल्स, कनेक्टर, लिंकिंग जो वर्ब्स हैं उनका प्रयोग, अगर इनके बिना अर्थ स्पष्ट हो रहा है तो इनका प्रयोग करने की जरूरत नहीं है। अपना एड्रेस लिखें, ठीक है, और स्पष्ट तरीके से लिखें उसको, और सुंदर हैंडराइटिंग में लिखें। ये सब लिखने के बाद में जब आपका एडवर्टाइजमेंट कंप्लीट तैयार हो जाए तो आपको क्या करना है, आपको करना है उसको एक बार दोबारा से देखना है कि कहीं कोई एरर्स तो नहीं रह गई, कोई मिस्टेक तो नहीं रह गई। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखते हैं ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे जो हम एडवर्टाइज लिखते समय ध्यान रखेंगे। ठीक है, उसके बाद में देखिए आप, ये अपने पास आ गया। देखो इस तरीके से देखो, अब लिखेंगे हम एडवर्टाइजमेंट। देखो एडवर्टाइजमेंट का मतलब होता है विज्ञापन। एडवर्टाइजमेंट का मतलब क्या होता है विद्यार्थियों, विज्ञापन होता है। विज्ञापन दो प्रकार के होते हैं, एक क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट और एक पोस्टर्स। देखो एडवर्टाइजमेंट भी दो प्रकार के होते हैं, एक क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट, क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट जो सबसे पहले हम पढ़ेंगे, यानी जिसमें सिर्फ शब्द यानी अक्षर होते हैं, और पोस्टर्स, पोस्टर्स जिसमें चित्र, अक्षर, ये सब चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट। तो देखो क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट कौन-कौन से हैं, एक बार हम देख लेते हैं क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट को। जो जो क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट है मैं उनकी लिस्ट आपके सामने समझा रहा हूँ। तो क्लास एडवर्टाइजमेंट मैंने बता दिया दो प्रकार के हैं, क्लासिफाइड और पोस्टर। क्लासिफाइड में क्या होगा, क्लासिफाइड में होगा विद्यार्थियों वर्गीकृत विज्ञापन जिसको हम कहते हैं, इसमें सिर्फ जो हम पढ़ने जा रहे हैं आगे वो लिखेंगे, यानी अक्षर लिखे जाते हैं। पोस्टर्स अक्षरों के साथ साथ डिजाइन, चित्र इत्यादि लिखे जाते हैं। अब हम क्लासिफाइड Advertisement पढ़ रहे हैं सबसे पहले, तो सबसे पहला होता है मैट्रिमोनियल। मैट्रिमोनियल, मैट्रिमोनियल क्या होता है? वैवाहिकी। मैट्रिमोनियल होता है वैवाहिकी, यानी ब्याह शादी से संबंधित वैवाहिकी, ठीक है। मैट्रिमोनियल का मतलब होता है वैवाहिकी, यानी ब्याह शादी से संबंधित, जिसमें दो हैं। कौन कौन से? दो कौन कौन से हैं? देखो दो हम पढ़ेंगे। एक तो ब्राइड वांटेड, वधु चाहिए, दूसरा है ग्रूम वांटेड, यानी वर चाहिए। वर चाहिए और वधु चाहिए, ये दो हैं, दो पढ़ेंगे हम, ठीक है। उसके बाद में एक हो गया मैट्रिमोनियल। मैट्रिमोनियल के बाद में देखो कौन सा है, मैट्रिमोनियल के बाद में सेल परचेज, यानी बेचना किसी भी चीज़ को, जैसे फ्लैट बेचना, फ्लैट के बाद में जैसे कोई वाहन बेचना, ठीक है। परचेज, कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं तो आप Advertisement निकल निकालेंगे अखबार में। टू लेट, टू लेट का मतलब क्या होता है? किराए पर देना। आपका मकान है, आप किराए पर इसे देना चाहते हैं तो आप Advertisement टू लेट सब्जेक्ट के माध्यम से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। टू लेट हमने पढ़ लिया। उसके बाद में अकोमोडेशन वांटेड। अकोमोडेशन वांटेड का मतलब होता है जब हम किराए पर लेना चाहते हैं, किराए पर देना चाहते हैं तो उसकी हेडिंग टू लेट होगी, और किराए पर लेना चाहते हैं तो उसकी हेडिंग अकोमोडेशन वांटेड होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद में सिचुएशन वैकेंट। सिचुएशन वैकेंट का मतलब होता है सीट खाली। ये कोई संस्था, कोई इंस्टीट्यूट वो लिखेगी, वहाँ किसी भी पद के लिए कोई सीट खाली है तो सिचुएशन वैकेंट के टॉपिक के रूप में लिखा जाएगा, ये हेडिंग होगी उसकी। दूसरा है सिचुएशन वांटेड। सिचुएशन वांटेड क्या होता है? सिचुएशन वांटेड वो होगा जिसमें सीट चाहिए, ये कोई व्यक्ति विशेष लिखेगा जिसको कहीं ना कहीं पोस्ट चाहिए, नौकरी चाहिए, जॉब चाहिए, वो लिखेगा सिचुएशन वांटेड। किसी संस्था को कोई व्यक्ति चाहिए काम के लिए तो वो लिखेगा सिचुएशन वैकेंट, और किसी व्यक्ति को नौकरी चाहिए तो वो लिखेगा सिचुएशन वांटेड। ये विज्ञापन लिखे जाएंगे। नेक्स्ट कुछ और है अपने सामने, ये देख लेते हैं। फिर है लोस्ट, कोई चीज़ खो गई है तो विज्ञापन निकलवाएंगे लोस्ट टॉपिक में। कोई चीज़ आपको मिली है तो अखबार में विज्ञापन निकलवाएंगे फाइंड टॉपिक में, हेडिंग होगी, ये आपका सब्जेक्ट होगा। क्योंकि सबसे पहले तो आपको, जैसे अभी अपने पॉइंट्स पढ़े थे ना, उसमें सबसे पहले तो यही है कि हमें सब्जेक्ट का ध्यान रखना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट है चेंज ऑफ नेम। आप किसी कारणवश अपना नाम बदलवाना चाहते हैं तो आपको अखबार में इश्तिहार यानी Advertisement निकलवाना पड़ेगा, विज्ञापन निकलवाना पड़ेगा। उसके बाद में मिसिंग पर्सन। मिसिंग पर्सन का मतलब होता है लापता।
मिसिंग पर्सन का मतलब क्या होता है? लापता। कोई व्यक्ति खो गया है, लापता है, तो उसके लिए हेडिंग होगी मिसिंग पर्सन। फिर उसके बाद में एक और है travels and tours. Tours and travels क्या होता है कि ये ट्रेवल एजेंसी हैं, ये निकालती हैं, कहीं लंबे टूर पर ले जाती हैं, जैसे हरिद्वार, चार धाम की यात्रा इत्यादि पर ले जाती हैं। तो वो ट्रांसपोर्ट, अकोमोडेशन, फूड चार्ज, ये सारे लगाकर चार्ज बताते हैं और कहते हैं कि हमारा जो ट्रेवल एजेंसी है इसमें टूर पर जा रही है फलां जगह, तो ये Advertisement निकालते हैं ये भी। तो इस तरीके से हो गई। तो ये मुख्य मुख्य Advertisement हमारे सामने ये हो गए। इन सारे Advertisement को एक एक करके हम पढ़ेंगे, सभी Advertisement को पढ़ेंगे एक एक करके अपन, बिल्कुल अच्छी तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं कौन कौन सा पढ़ना है अपन को। मैट्रिमोनियल, मैट्रिमोनियल में ब्राइड वांटेड और ग्रूम वांटेड, वधु चाहिए और वर चाहिए। फिर हम पढ़ेंगे सेल, परचेज, खरीदना और बेचना। टू लेट, अकोमोडेशन वांटेड, किराए पर उपलब्ध है और किराए पर चाहिए, किराए पर लेना चाहते हैं कोई मकान। सिचुएशन वैकेंट, सीट खाली है, कोई संस्था निकालेगी Advertisement. सिचुएशन वांटेड, सीट चाहिए, तो ये कोई व्यक्ति निकालेगा, व्यक्ति विशेष। लोस्ट, खोया, फाउंड, पाया, ये विज्ञापन होगा। चेंज ऑफ नेम, नाम परिवर्तन। मिसिंग पर्सन, कोई व्यक्ति लापता है। Travels and tours, travels and tours का मतलब जो ट्रेवल एजेंसी है, यात्राओं पर जाती हैं, घुमाने वगैरह ले जाती हैं, तो इसके लिए लिखा जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में हम एक एक करके इनको पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे मैट्रिमोनियल, ये नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक इनको ध्यान से देख लेना, जो पॉइंट्स हैं इनको एक तरीके, एक बार अच्छी तरीके से देख लेना, ताकि Advertisement लिखते समय हमको कोई समस्या नहीं उत्पन्न हो। ठीक है, धन्यवाद विद्यार्थियों, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।